हाई एवरीवन वेलकम बैक तो मैं चैनल मुन्मुन राइ आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कैन्स 2K19 सेलीना गोम्स इंस्पायर मेकप लूप सो व्यूवर्स इफ यू लाइक करें मेरे चैनल को और शेयर करें अपनी फ्रेंड्स और फैमली के साथ तो मेरा बहुत सरा एंस्पायर मेक पलूप वेडियो यह उसका लिंक मैं नीचे ड्रेस्वीशन बॉक्स में दे दूंगी आप चाह तो चिक कर सकते हो और मैं अपने इंस्टा लिंक अपने ड्रेस्टूशन बॉक्स में प्रोवाइट कर देती हूँ आप चाहे तो मुझे फॉलो कर सकते हूँ विवस अब देख सकते हूँ बहुत ही सिंपल लुक है यह विवस यहाँ पर मैं पेस्ट में अप्लाई कर रही हूँ यह आपकी स्कीन को हाइट रखेगा और देन मैं यहाँ पर वेटन वाइल का प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ यह फोटो फोकाइस प्राइमर है देन मैं यहाँ पर कलर बार का पांडिशन अप्लाई कर रही हूँ और यह फांडेशन को अच्छे से अपने ब्यूटी ब्लेंडर के मदद से ब्लेंड कर रही हूँ इन ने केरिया और एर्स को भूलना नहीं चाहिए यहाँ पर मैं फिट मेक का कॉम्पैक्ट एपलाई कर रही हूँ यहाँ पर निक्स के पहलेट से ब्लैक कलर का शैडू लेकर अपनी ब्रॉज को अच्छे से फोल्ड पिल करोंगी आँ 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 इस पूली के मदद से अपनी ब्रॉज को ब्राश कर लोंगी और यहाँ पर मैं लाइनर अपलाई कर रही हूँ लैक्पी का 925 और विंग्स क्रियेट कर रही हूँ अब देख सकते हो विवस क्योंकि यहाँ पर सलीना गॉम्स ने कोई शैड़ो अपलाई नहीं किया विवस इसलिए विंग्स क्रियेट किया मैंने और यहाँ पर मैं मेबलीन का कंसिलर अपलाई कर रही हूँ अच्छे से ब्लेंड भी कर लिया मैंने अच्छे से ब्लेंड भी कर लिया मैंने अब आप है यहाँ आप अब मैं कंट्यूर करूंगी एकने पेस को अपर अपर मैं अपनी निक्स के पैलेट से इसका अब आप तक आप यहाँ पर मैं अपनी निक्स के पैलेट से यह थे से इन कलर का बलाश अप्लाइ करूंगी इदिन मैं अपनी वेटन वायल्ड का हाइलाइटर अप्लाइट करूंगी फोरहेट नोज इस अप्दी नोज चिक डून टिप अप्दी नोज ब्राबून यहाँ पर मैं मेबलीन का लेश सेंसेशनल मस्करा अप्लाइ करूंगी क्योंकि इस लूप में जो लेशेस हैं उनका वह भी बहुत डिपाइंड है और यह जो मस्करा है वीवस इससे आपका लेशेस को अच्छा वाल्यूम मिलते हैं यहाँ पर मैं कोई फॉल्स लैश अप्लाइ नहीं करूंगी मैं फिर से निक्स के पैलेट से ब्लै कलर का शैडू लेकर अपनी लौर लैश लैन पर अप्लाइ करूंगी यहाँ पर मैं अपने कलर बॉर का रेट लेप्स्टिक अप्लाइ कर रही हूं मैं सारे मेकप प्रोड़क्ट का जो लिंक है मैं ट्रिक्सेशन बॉक्स में डाल दूंगी आप चाहे चेक कर सकते हो अप्लाइ सकते हो